गौतम गंबीर की एक बार फिर से हो गई है, बहुत बड़ी लड़ाई और यह लड़ाई हुई है, यह लड़ाई हुई थी, एक लोकल क्रिकेट मैच जहां चल रहा था और एश रिशन्थ गिन बाजी कर रहे थे, गौतम गंबीर बल्ले बाजी कर रहे थे और लगतार दो बॉल उपे गंबीर ने 10 जन बना दिये थे, जिसके बाद एश अपेसर एश रिशन्थ में थोड़ा अग्रेशन जरूर आया और तीसरी बॉल जैसे ही शिशन्थ ने डाली, गौतम गंबीर उस पे शॉट नहीं खेल पाए और वो डिलिवरी डॉट हुई, तो थोड़ा सा स्लेज वहाँ पे शिशन्थ ने गौतम गंबीर को किया, क्योंकि ये सब हमें वीडियो में देखने को मिला, जिसके बाद गौतम गंबीर ने उन्हें डेट स्टेर दिया, यानि बहुत देर तक घूरते ही रहे गए, हाला कि जितने भी लोग मैच देख रहे थे, सबको लगा ये बात खतम हो गई, पर ये बात वहाँ पे खतम नहीं हूँ, क्योंकि उसके ठीक बात, एक फैन ने ट्विटर पर एक वीडियो डाली, जिसमें गौतम गंबीर और शृषण एक दूसरे को स्लेच करते हुए नजर आये, उन दोनों के बीच में एक गहरी बातचीत हो रही थी, इन केस जैसे आप कहते ना कि बातों में लड़ाई वो हो रही थी, जिसके बात पार्दे पटेल आये और उन दोनों को ही अलग किया, जिसके ठीक बात, जैसे ही मैच कतम अशृषण ने एक डाइमिंट की वीडियो भी डाली अपने इंस्टाग्राम पर, और उन्होंने गौतम गंबीर पर बहुत बड़े-बड़े इल्जाम लगाए, यह भी लिखा, कि हम एक ऐसी दुनिया में रह रहे हैं, जहां पर अटेंशन के लिए लोग कुछ भी कर सकते हैं, हलाकि यह क्रिप्टिक पोस था, उन्होंने एस शृषणत को डिरेक्ट ली टार्गेट तो नहीं किया, पर अब कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए जा चुके हैं, पर गौतम गंबीर और एस शृषणत की बीच में यह एक बहुत बड़ी लड़ाई, फिलाल क्रिकेट न्यूज में सबसे टॉप पर है, इंडिन क्रिकेट में सबसे बड़ी खबर इस टाइम पर कोई है, तो गौतम गंबीर और शृषणत की लड़ाई ही है, देखते हैं और क्या क्या होने वाला है, क्या गौतम गंबीर की तरफ से कोई क्लैरिफिकेशन आएगा, या एक शृषणत की तरफ से एक नहीं और वीडियो आने वाली है, कुछ भी अपडेट्स होती है, हम आपको सारी बताते रहेंगे, सिर्फ वर सिर्फ क्रिकेट कंट्री उपर.